लाइव हो गया? एप्लीकेशन? एक सेकेंड पहले थोड़ा सा थुराई पिटाई बोला, घड़ी थोड़ा टाइम से क्या कीजिए, टाइम नहीं पता। जल्दी जल्दी बनाइए। जो लड़की लड़का लेट से आया ना उसको यहाँ खड़ा कराइए और उससे पी, पीट और उसके बाद होकर जल्दी। लोग इधर एक एक करके, एक एक करके यहाँ आइए। हाँ यहाँ रुके रहिए, इधर बताइए, क्वेश्चन बताएँगे, बनाइए ना उसमें। हाँ? ठीक ठीक ठीक। आप बताइए, मानव ने पहली खेती नया नया खोज हुआ है उसके हिसाब से कहाँ हुआ है? एकदम नवीनतम साक्ष्य खेती का। हाँ मेहरगढ़ बोल लिए। चलो क्या बताऊँ, इराक में जो खेती के साक्ष्य मिले किस चीज के थे? हाँ अब वही इराक ईरान एक के पास है बाबू, जो इंडिया पाकिस्तान जैसे है ना पास में वैसे ही है। यही सब बहुत ज्यादा है सब, भागो। क्या हो गया? सही बैठे रहिए। गुड, अपने पास रखिए, हम मिला देंगे। लाइव वाले लोग जल्दी बनाइए, आप लोग को दिया जा चुका है। लोहरा देव देखो, वो लड़का सब बता दिया, सब पता नहीं किस जिला में बैठा है सब लाइव एप्लीकेशन वाले, वो लोग बता दिए। लाइव सेंटर वाले आप लोग फटाफट बताएँगे। नवादा वाले आप लोग बैठिए जल्दी, बना लिए हैं।
जितने नंबर लड़के हॉल नंबर दो में हैं और हॉल नंबर तीन में है, आप लोग को जगह नहीं मिल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं बाबू, मंडे को हॉल नंबर चार खुल जाएगा। हॉल नंबर एक, दो, तीन में जगह नहीं रहता, बहुत लड़कों को लौटना पड़ता है तो मंडे के दिन हॉल नंबर चार खोल दिया जाएगा, वहाँ आप लोग को बैठने की जगह मिल जाएगी, वहाँ तकलीफ़ नहीं होगी। और जिसका क्लास छूटा हुआ है, उनको यहाँ बुला के प्रोजेक्टर पे चला के बता दिया जाएगा, जो हिस्ट्री का क्लास फ़र्स्ट टू सेकेंड छूटा हुआ है। बाबू, वो हैंडीकेप के सीट पे कोई नहीं बैठेगा। आप चश्मा वाले बाबू हैंडीकेप हैं। हाँ? क्या हो गया? अच्छा आँख में प्रॉब्लम है। चल ठीक ठीक। गुड मॉर्निंग सब लोग को, मनीष कुमार, रंजत, रंजीत कुमार। जल्दी करिए आप लोग। लाइव वाले लोग को पहुँचा कि नहीं जी? टेस्ट का क्वेश्चन। चलिए, जिसको नहीं पहुँचा वो बता दे। भागलपुर सेंटर नंबर दो। जल्दी प्रोवाइड करा दीजिए उन लोग को। शिवम केसरी। एप्लीकेशन में सबसे एक्टिव रहता है ये शिवम केसरी। बन गया, अब हम मिलाना चालू करेंगे यहाँ से। ए बबनी, गुरु। भारत, ए! जा हाँ जो पहले बैठ। भारतीय पुरातत्व के जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, जा। गुड मॉर्निंग सब लोग को। भारत में शिलाश्रय यानी पत्थरों पर सर्वाधिक चित्र कहाँ पे मिले हैं? बीच में कोई नहीं बनाएँगे। ठीक है, वेरी गुड, बैठ जाओ। आंसर बताते चलेंगे सब लोग, लाइव एप्लीकेशन जितने लड़के हैं सब लोग बताते चलेंगे लोग। आप लोग को तो पीट नहीं सकते, कोई टेक्नोलॉजी रहता ना एप्लीकेशनों में पीटते, उसके उसके ईमेल आईडी पे ना कुछ ऐसा कर देते मोबाइल में भड़क जाता है। <laughs> जो सोच रहा नहीं सुनाएगा मोबाइल में भड़का दे, आ तो सब भड़क जाए। अब सब लोग को दिया जा चुका था, एक बार मिलाते चलेंगे, ठीक है? अब नहीं, यहाँ रुक जाओ, यहीं रुको। उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ किस काल में देखा गया? किस काल में देखा गया? मध्य पाषाण काल, ठीक। ऐसा बोलती है तो तीन बार पूछो ही सबसे। हड्डियों के उपकरण कहाँ देखने को मिले हैं? बीच में कोई नहीं बोलेगा। हड्डियों के उपकरण।
हड्डियों के उपकरण कहाँ देखने को मिले हैं? कौन है? हड्डियों के उपकरण कहाँ देखने को मिले हैं? ऑप्शन दे दे। बताइए। हड्डियों के उपकरण देखने को कहाँ मिले हैं? कल आई थी। अच्छा तब बैठ जी। कहाँ मिला जी? इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। हड्डियों के उपकरण देखो हाँ? जंदाहा। अरे बकलोलाई तो मुजफ्फरपुर के पास है। हाँ? हाँ? दानगढ़। पर चढ़ पर चढ़ यहाँ चढ़। दानगढ़ यहाँ पर। एक ही कब्र में कई लोगों को दफनाने का साक्ष्य, यानी कई एक ही जगह सौ मिले हैं। हाँ हाँ। कहाँ मिला है? तो पढ़ उस पे। एप्लीकेशन वाले लड़के हैं ना? पढ़, आंसर दे रहा है सब। पढ़ पढ़ बता बता। दमदमा। दिख रहा है वहाँ पे कितना तेज आंसर आ रहा है। तुमको इतना तेज वो आंसर दे रहा है कि तुमको दिख नहीं रहा है। वो मोबाइल पे बैठ के पढ़ रहा है सर, घर पे। और उधर देखो एप्लीकेशन वो लाइव सेंटर पे पढ़ रहा है तू यहाँ आके नहीं पढ़ रहा है। पीछे घूम। हाँ वैसे पीछे पीछे। इधर इसको देख, इधर इसको। और इधर इधर देखो। पकड़ इसको। हाँ हाँ। और पीछे घूम। ना पढ़िए, खान सर बदनाम होंगे यहाँ पे। तो हमको यूट्यूब पे देखला है, बड़ी प्यार से बतियाते हैं। यहाँ क्लास में इसे देखता नहीं। मार के हाथ चूर तार देंगे यहाँ पे। भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे प्राचीनतम कृषि नवीनतम साक्ष्य के अनुसार। हाँ? लौरादेव। अस्थाई आवास पहली बार। मेहरगढ़। ठीक है? मेहरगढ़। आप लोग बाबू अभी ने थोड़ा थोड़ा नया नया है लोग ना तो थोड़ा सा आपको बकल सोच इसको क्या हुआ जी? चलिए मिलाइए आप लोग एप्लीकेशन वाले लोग लाइव सेंटर वाले और क्लास हॉल नंबर दो तीन वाले लोग। जितने लड़के खड़े हैं बस आज भर बस आप खड़े रहेंगे, हॉल नंबर चार बहुत जल्दी ओपन कर दिया जाएगा। चलिए मिलाते चलिए। रॉबर्ट ब्रूस फुट क्या थे? भूगर्भ वैज्ञानिक सही है, पुरातात्विक विद सही है, दोनों पे टिक लगा देंगे। जब ये क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में देगा ना तो आपको एक अलग से ऑप्शन बना के देगा, एक और दो, दो और तीन। ये क्लास का क्वेश्चन था इसलिए उस तरह से नहीं बनाया गया, ठीक है। टाइम से आया करना बबनिया, समझ में नहीं आता आप लोग को? आप लोग मतलब क्या समझते हो लोग? मतलब हम बार बार समझाएँ सब तो पागल है, बीस बार समझाना पड़ता है। क्लास स्टार्ट होने के बाद एक स्पीड बन जाती है यहाँ पे, उसके बीच में आके तनी घस ना उधर, और तनी सा में अटबो नहीं करती है सब।
हॉल टू, हॉल नंबर दो वाले लोग थोड़ा सा शांति बना के रखेंगे। आप जब तक मिलाइए, आपका जो भी टेक्निकल ग्लिच है दो मिनट में सही हो जाएगा। मिलाते चलिए। दो नंबर में लिखा है, कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण कांस्य लौह युग की त्रियुगीन विभाजन किसने किया था? क्रिश्चियन थॉमसन। बस थॉमसन से याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए थॉमसन। फटाफट बढ़ेंगे। पीडीएफ मिला हुआ है, जितने लड़के हैं एप्लीकेशन के वो अपने प्रीवियस क्लास में जाएँगे, ऊपर एक नोट्स बना होगा वहाँ जाके करेंगे। तो लोग के काम का नहीं है ये ऑफलाइन वाले, वो एप्लीकेशन वालों के लिए वहाँ पे बना हुआ है आप लोग में, उसमें लिखा होगा हिस्ट्री टेस्ट, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लेंगे। फ़िलहाल मोबाइल में ही, बाद में पीडीएफ निकालेंगे, ठीक है, किसी को दिक्कत नहीं। अगला कह रहा है उत्खनित प्रमाण के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ कब हुआ था? मध्य पास, किसमें? लेकिन मध्य पाषाण में कितने जगहों पे? तीन। वह तीन जगह में कई थे, आप, आप एक एक करके बताएँगे लोग, देखते हैं। उत्तर प्रदेश का कौन सा जगह था? पशुपालन पूछ रहा है। हाँ, आदमगढ़ कहाँ था? बहादुर रायगढ़, ये ना उत्तर प्रदेश में। आदमगढ़ कहाँ था? मध्य प्रदेश। कहीं लपेट देता है, प्रदेश रहेगा तो कोनो प्रदेश चलेगा, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सब प्रदेश है, लपेट दे यहाँ पे। राजस्थान का कौन सा स्थल था? बादौर। मध्य पाषाण, मध्य पाषाणी, ठीक है, बहुत बहुत बढ़िया बाबू। आप लोग से बेहतर, आप लोग सीरियस नहीं पढ़ रहे, कंफ्यूजन में है लोग। रीजन जानते हैं क्या है? आप सब रिवाइज करके आए हैं। सबसे बड़ा आप में खराबी यही है, कोई अपने रूम पार्टनर या कमजोर विद्यार्थी को पढ़ा के नहीं आए, समझा? अगर आप यहाँ बैठे हैं ना, सोच के बैठे कि एग्जाम देना है या जो भी पढ़ रहे हैं तो गड़बड़ा जाएँगे, वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। आप यहाँ पढ़ के जाइए, एगो कोनो बकलोल को पकड़िए, उसको समझाइए, देख ऐसे ऐसे था। कभी होशियार के पीछे मत रहिएगा, बहुत वो सब घमंडी होता है सब, समझाएँगे तो तू ही जानता है, होशियार का लड़का किसी को बताइए नहीं करता है, बकलोल को समझाते रहिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है चार नंबर हो गया, चार नंबर मध्य पाषाणी, मध्य पाषाणिक प्रसंग के पशुपालन के साक्ष्य कहाँ मिले थे भैया? आदमगढ़। पाँच नंबर, निम्नलिखित में किस स्थान में हड्डियों के उपकरण मिले? महदहा। कहाँ पर है ये? महदहा कहाँ है? उत्तर प्रदेश, प्रतापगढ़ के पास है, इलाहाबाद के पास, उत्तर प्रदेश। अगला, हड्डियों से निर्मित आभूषण वहीं पे मिले हैं, महदहा। महदहा एक ही कब्र में तीन मानव, दमदमा। हालाँकि कहीं कहीं तो 41 मानव के कंकाल एक ही जगह मिले हैं। तो अस्थियों के ज्यादा कंकाल कहाँ देखने को मिले हैं? दमदमा। कहाँ पे? दमदमा। कहाँ पर है दमदमा? यूपी। दमदमा कहाँ पर है? यूपी। अगला, खाद्यान्नों के कृषि सर्वप्रथम किस काल में की गई थी? किस काल में? मध्य नौ पाषाण। किसमें? नौ पाषाण। पशुपालन न देखने को मिला था, मतलब इस तरह से। खाद्यान्न मतलब कह रहा है खाने के लिए, तो खाने के लिए सुव्यवस्थित ढंग से उगाना पड़ेगा, छिटपुट उगाएगा तो होगा नहीं। अगला, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला था? नर्मदा घाटी से। कहाँ से? नर्मदा घाटी। लेकिन कंकाल कहेगा मानव का तब हाँ कंकाल कह देगा तो तमिलनाडु के पल्लव रन। कंकाल कह देगा तो मध्य प्रदेश के, सॉरी, तमिलनाडु के पल्लव रन। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन था? जौ। लेकिन यह जौ ना ईरान कहाँ पे था? ईरान में। उसके बाद गेहूँ। गेहूँ कहाँ था? मेहरगढ़। चावल कोल्डी हुआ। ग्यारह नंबर, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य लहुरादेव ऑप्शन नंबर बी। बारह नंबर जस्ट उसका क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप के कृषि प्राचीनतम साक्ष्य, इसमें लहुरादेव है ही नहीं है। कौन सा हो जाएगा? नहीं, कोल्डीवा नहीं होगा, मेहरगढ़। कौन सा होगा? मेहरगढ़। हाँ दोनों क्वेश्चन सेम है बट ऑप्शन नहीं है। दोनों सेम है बट दोनों के ऑप्शन नहीं है। आप हाँ सुनिए ध्यान से, अच्छा क्वेश्चन है आप लोग का। चलिए आप सब लोग ध्यान से समझ। बबनी का कहना है कि सर आप गड़बड़ा दिए, मेहरगढ़ कैसे हो जाएगा, वो तो पाकिस्तान में है। तो बबनी भारतीय उपमहाद्वीप में पाकिस्तान भी आता है, नेपाल भी आता है, बांग्लादेश भी आते हैं। भारत नहीं कह रहा है, भारतीय उपमहाद्वीप कह रहा है। तो भारतीय उपमहाद्वीप में भारत के अड़ोस पड़ोस वाला सब एरिया आ जाता है। तो ये भारत मार के आप लोग कोल्डिहवा मार दिए, समझ में क्या? क्वेश्चन दोनों ही सेम है, क्वेश्चन दोनों ही क्या है, सेम है, लेकिन बस ऑप्शन का क्या है, अंतर है। ऑप्शन का क्या है, अंतर है। लेकिन भारतीय उपमहाद्वीप को काटकर अगर भारत लिख देगा तब वहां मेहरगढ़ भी नहीं होगा, तब क्या होगा, कोल्डिहवा। तब क्या हो जाएगा, कोल्डिहवा। थोड़ा थोड़ा के चक्कर में थोड़ा गड़बड़ा जाता है। ये जितने क्वेश्चन रहते हैं कि दोनों एसएससी रेलवे टाइप के नहीं है, लास्ट में एसएससी रेलवे, इसमें ऑप्शन ही नहीं है, वैसे ऐसे देता है भारत की राजधानी। तेरह नंबर, उस स्थान का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम अस्थायी जीवन का प्रमाण मिला, मेहरगढ़। चौदह नंबर, इनमें से किस स्थान में मध्यकाल में पशुपालन के प्रमाण मिले थे? कहां से? बागौर। कहां से? बागौर। वहीं कॉमा दे के लिख देंगे आदमगढ़, एक ही जगह रहेगा आदमगढ़। सराय बहादुर राय या सराय बहादुरगढ़, आदमगढ़ लिख दिए कॉमा देके, फिर कॉमा देके वहीं लिखिएगा ताकि एक जगह आपका रहे। सराय बहादुरगढ़ या सराय बहादुर राय, दोनों पूछ देते। हालांकि पूरा नाम सराय बहादुर राय है, सराय बहादुर राय, सराय बहादुर राय, सराय बहादुर राय। हो गया। तीनों आपको याद रहना चाहिए। वहीं पे आपको अपने घर में, घर जाके लिखना है। बाजौर के नीचे कौन सा राज्य? राजस्थान। आदमगढ़ के नीचे मध्य प्रदेश, और सराय बहादुर राय के जगह उत्तर प्रदेश। एक ही जगह आपका ऑप्शन में आ गया, तीनों जगह, तीनों अलग अलग पूछेंगे। पंद्रह नंबर, इनमें से किसे चिल्कोलिथ युग भी कहा जाता है? ताम्र पाषाण। चिल्कोलिथ कहा जाता है ताम्र पाषाण। सोलह नंबर, इनमें से किस एक पुरातत्व पूरा स्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा संस्कृति के अवशेष मिले?
तीनों अवशेष कहाँ मिले हैं? मेहरगढ़। कौन सा जगह से? मेहरगढ़। अगला क्वेश्चन ये नहीं बना होगा आप लोग से, सत्रह सोलह नंबर नहीं बना होगा, सत्रह नंबर। नौदा टोली, नौदा टोली का उत्खनन कहाँ से? वहां लिख लेंगे मध्य प्रदेश। नौदा टोली जगह कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। इसका किसने उत्खनन किया था? संकलिया ने किया था। संकलिया, ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? सी। ये आदमी का नाम है, इसी ने इसको खोदा था। और पता ये चला कि यह नौदा टोली जो जगह है ये मध्य प्रदेश का एक ऐसा जगह है जहां तांबे के बहुत सारे औजार मिले हैं। तो ये पता चलता है कि यह नौदा टोली जगह किस काल का है? ताम्र पाषाण काल का। तांबे के ज्यादा मिले हैं, तो तांबे के सर्वाधिक अवशेष के हिसाब से नौदा टोली ताम्र पाषाण का सबसे बड़ा स्थल था, क्योंकि जहां सबसे ज्यादा मिला है वही ताम्र पाषाण का सबसे बड़ा क्या रहेगा? स्थल रहेगा। तो नौदा टोली जो क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर कितना, क्वेश्चन नंबर कितना है? सत्रह। वहां पे क्या लिखेंगे? मध्य प्रदेश एमपी। उसी में क्या लिख देंगे? एमपी। तो आप समझ जाएंगे कि ये किसका जगह है? एमपी, मध्य प्रदेश का है। शॉर्टकट में लिखते चाहिए एमपी। अब उसमें ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? सी, संकलिया। अब वहीं पे लिखेंगे ताम्र पाषाण का सबसे बड़ा, ताम्र पाषाण का सबसे बड़ा स्थल, मतलब ताम्र पाषाण काल का सबसे बड़ा स्थल, ऑप्शन नंबर सी पर ताम्र पाषाण का सबसे बड़ा स्थल, ताम्र पाषाण का सबसे बड़ा स्थल, कॉपर एज, हाँ गुड, कॉपर एज या ताम्र पाषाण काल। किसी को कोई दिक्कत नहीं? सत्रह। हॉल नंबर दो तीन दो में, में क्या प्रॉब्लम था? सॉल्व हो गया। हॉल नंबर दो वाले लोग में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाता है कभी प्रोजेक्टर को लेके। क्या ठंडी के दिन में सब ससुरा कठुआ जाता है। कठुआने का मतलब समझते हैं? ऐसे वाला नहीं समझता है। वहां पर्दा लगवा दे, वो जानबूझ के खुलवाया गया वहां। ठंडा लगेगा तो वहां कोई खड़ा नहीं होता है, तो सब खड़ा होकर जाम लगा देता है। सत्तर अठारह नंबर क्वेश्चन आप चाहेंगे तो बना सकते हैं, बट बहुत ज्यादा विचार करने के बाद बनेगा। वृहद वृहद पाषाण स्मारकों की पहचान, बहुत ज्यादा हड्डियों की स्मारकों की पहचान ये किस काल में हुई थी? मृतकों को दफनाने का स्थल। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? बी। अब यहां आप में से हम क्वेश्चन पूछते हैं, कितने लोग बता सकते हैं कि यह मध्य पाषाण काल को दिखाएगा या नौ पाषाण काल को दिखाएगा? हाँ वेरी गुड, नौ पाषाण काल को दिखाएगा, क्योंकि हम लोग ने अंत्येष्टि कार्यक्रम मध्य पाषाण में चालू जरूर कर दिया था, लेकिन इतना नहीं दफनाए थे कि एक टीला बन सके। तो ऑप्शन नंबर जो बी है, मृतकों के दफनाने का स्थल, उसके ब्रैकेट में यह भी लिखेंगे नौ पाषाण। क्या लिखेंगे? नौ पाषाण। उसके ब्रैकेट में क्या लिखेंगे? नौ पाषाण। ब्रैकेट में नौ पाषाण। किसी को कोई दिक्कत? अब आप इसका टेक्निकल नाम बताइए, हम नहीं बताएंगे। इसे कौन सा लिथ कहेंगे? माइक्रोलिथ, चिल्कोलिथ, मेगालिथ। क्या लिखेंगे? मेगालिथ। तो वहां मेगालिथ भी लिख दीजिए। वहां क्या लिख देंगे? मेगालिथ, मेगालिथ, माइक्रोलिथ बोलता है, मेगालिथ।
हो गया? कौन सा लित भैया? मेघालित। वेरी गुड भीमबेटका किस लिए प्रसिद्ध है भाई? गुफाओं में शैल चित्र गुफाओं में शैल चित्र ऑप्शन नंबर ए राज्य कौन सा लिखेंगे वहाँ पे? एमपी राज्य एमपी पर्वत विंध्याचल। पर्वत विंध्याचल। नदी घाटी नर्मदा। नदी घाटी नर्मदा। सब वहीं लिखते चलेंगे ताकि एक जगह रहेगा तो याद रखने में आसानी होगी। ऑप्शन ए हो गया गुफा शैल चित्र वहीं पे लिखेंगे एमपी कॉमा देके विंध्य मतलब विंध्य पर्वत, कॉमा देके नर्मदा। बस हो गया। हो गया। पहले पेज में ये था वेरी गुड 19 क्वेश्चन में से कितने लोग का 19 में 19 सही था? गड़बड़ किया तब तुम लोग, ये इसमें 17 नंबर सही कैसे मार दिया? सत्रह छोड़ के सब सही था। वेरी गुड देखिए 19 में अगर 15 भी सही हो जाता है तो बहुत है। ठीक है? च्युइंगम खा के नहीं आना। ठीक है? हड्डी सही च्युइंगम मार कर देंगे दांत सब। च्युइंगम एयरफोन ये सब सब बाहर। आप ही लोग के लिए है ये। देख लियो ये। हाँ? बहुत इस तुरेंगे इससे, बजा बजा के। इतना पीटे ना इसको। या अभी शुरुआत में छोड़ दिए तो ऐसा ठंडिया बीत जाए, नहीं तो लड़कियाँ सबको मारेंगे तो ये रोने लगती है सब। अब दिक्कत हो जाता है इस सब में। कोई कोई को तो पीटने से पहले ही रोने लगती है, दूसर की को देख के हाँ, मुँह पिटाएँगे। बीस नंबर, भारत में किस शिलाश्रय मतलब पत्थर वाला शिलाश्रय में सर्वा सर्वाधिक चित्र मिले हैं? भैया बताइए, कहाँ से मिला है? भीम बेट भीम बेट का। इक्कीस नंबर को इसमें भी हो जाएगा। इक्कीस नंबर, गैरिक मृदभांड पात्र का नामकरण, बताइए कहाँ से? हस्तिनापुर। कहाँ से? हस्तिनापुर। कहाँ पर है हस्तिनापुर? हाँ हरियाणा। हस्तिनापुर का संबंध किस महाकाव्य से है? महाभारत। कहाँ पे? महाभारत। हस्तिनापुर, महाभारत बड़का बड़का कांड हो गया, वहाँ बड़ी मारकाट हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, बाईस नंबर कह रहा है कि ताम्र से मतलब ताम्र पाषाण काल की बात कर रहे हैं, ताम्रसम काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे कैसे दफनाते थे? ये यूपीएससी का क्वेश्चन है, कैसे दफनाते थे? देखिए ध्यान से, इसको दिमाग से उतर जाएगा। आप भले यहाँ आंसर मार देंगे, जो भी सही है, पूरब से पश्चिम या सही होगा या उत्तर से कुछ ना कुछ तो एक ऑप्शन सही होगा। लेकिन आप बताइए, एग्ज़ाम आप देने जाएँगे आज से छह सात महीने, क्या आपको लगता है उस वक्त तक आपको इतिहास, भूगोल, पॉलिटी सब पढ़ना रहेगा, ये दिमाग से आएगा? नहीं। तो जब कभी कुछ चीजें भूलने वाली होती है ना, तो अपने आपका दिमाग कुछ कुछ चीजों को ना बड़ी जल्दी कैप्चर करता है। हम सीधा आपसे बोलते हैं, चुंबक का दिशा बोलिए, उत्तर दक्षिण, लेकिन कभी किसी के मुँह से ये नहीं निकलेगा दक्षिण उत्तर।
हालाँकि दोनों सही है, चुंबक उत्तर दक्षिण भी होता है या दक्षिण उत्तर, बतिया बराबर है, लेकिन हमेशा चुंबक का डायरेक्शन आपका कहाँ से निकलता है? नॉर्थ साउथ। ये आपका दिमाग कभी नहीं भूलेगा इसको, उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण, बस यही दफनाते थे लोग। कहाँ से? उत्तर से दक्षिण। ट्रिक में लिख देंगे चुंबक, ट्रिक में क्या लिख देंगे? चुंबक। ये कभी नहीं भूलेगा, उत्तर से दक्षिण। ऑप्शन नंबर बताएँगे ए, उत्तर से दक्षिण, ऑप्शन नंबर ए। ये नहीं बना होगा अभी आप लोग से? हाँ हाँ बना लिए हैं। अभी के समय आदमी को किधर से दफनाया जाता है? हाँ, हम अपने बाबा जी को हम कोने पर ही दफना दिए थे, याद है ना हमारा, पता ना उनको कोने और से दफना दिया गया। सब ठीक है, ओके। जीएलए में झमेला होने तू कोनो जाए भाई, जाएँगे भगवाने से, कोनो चीज से जाइए, उत्तर दक्षिण से। हमको याद ही नहीं है बाबा को हम कोने पट्टी दफनाए थे। चलिए, आपके बाबा इधरे गुजरे होंगे इसलिए याद है। हमें बाबा के गुजर ले दो हजार सात में गुजरे थे, तेरह चौदह साल हो गया, अब याद रहेगा कोने पट्टी दफनाए थे, पेट्रोलियम बन गए होंगे अभी तक। आगे देखिए तेईस नंबर, निम्नलिखित में से किस स्थान से मानव कंकाल के साथ साथ कुत्तों को भी दफनाने की परंपरा? बुर्जहोम। कहां से? बुर्जहोम। यहाँ एक क्वेश्चन आप फंस जाएंगे। क्वेश्चन ये पूछेगा कि बुर्जहोम किस राज्य में है, तो जम्मू कश्मीर बता देंगे, लेकिन पूछ देता है कि बुर्जहोम के ज्यादातर गर्त आवास यानी जो कुत्तों को दफनाया गया है वो किस काल के हैं, तो वो पूरा पाषाण, मध्य पाषाण, ताम्र पाषाण, नौ पाषाण किसके होंगे, तो नौ पाषाण में ज्यादा मिले, तो वहां आप स्पेशली लिख लेंगे नौ पाषाण। क्या लिख लेंगे? नौ पाषाण। ज्यादातर वहां नौ पाषाण के ही मिले। आगे बढ़े, चिरांद कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर सी जो है बिहार, लिख लेंगे सारण जिला, चिरांद सारण जिला बिहार, छपरा सारण जिला, सारण छपरा उसी को बोलते हैं। उससे टूट कर सिवान अलग हो गया, फिर बहुत अलग हुए। जब सारण एक में था तो राजेंद्र प्रसाद वहीं के थे, अब तो सिवान जिला हो जाएगा जीरादेई। अगला, गर्त आवास कहाँ से मिलेंगे? भैया वही है, कहाँ से? बुर्जहोम। बुर्जहोम। कोल्डिहवा क्या है? चावल। ऑप्शन नंबर बी में लिख, ये तो सही होगा आपका 24 नंबर का बुर्जहोम ए, लेकिन बी में कोल्डिहवा में क्या लिखेंगे? चावल। कोल्डिहवा में चावल। कहाँ पे है कोल्डिहवा? इलाहाबाद। ये क्वेश्चन तभी पूछेगा जब आप यूपी के किसी चीज का एग्जाम देंगे तब। अगर यूपी का एग्जाम देंगे तो पूछेगा कोल्डिहवा कहाँ है, क्योंकि question related to your job होता है हमेशा। अब कोई मध्य प्रदेश का एग्जाम देंगे तो ये थोड़े पूछेगा चिरांद, मध्य प्रदेश का कोई एग्जाम देंगे तो भले ये पूछ सकता है कि चिरांद कहाँ है तो बिहार सही होगा, लेकिन अगर बिहार का एग्जाम देंगे तो ये थोड़े पूछेगा चिरांद कहाँ है बिहार में ना, तब वो खखोर के पूछेगा बिहार में कहाँ, पिन कोड उन कोड सब पूछेगा। <laughs> पिन कोड ना पूछेगा।
अगला क्वेश्चन, ये नहीं बना होगा आप लोग से तो। विंध्य क्षेत्र में किस शैलश्रय से सर्वाधिक कंकाल मिले हैं? लोखिया एक पत्थर है, विंध्य पर्वत तो बहुत बड़ा है, तो उसमें सबसे ज़्यादा कहां मिला है? लोखिया। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? डी, लोखिया। ये थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में होता है। देखिए विंध्याचल पर्वत छोटा मीटा तो है नहीं, तीन चार सौ किलोमीटर इतना लंबा है, बहुत लंबा है, तो लेकिन उसमें भी ज्यादातर कहां से मिला है? तो लोखैया से। कहां से? लोखैया से। तो ये थोड़ा सा इसको याद रखेंगे, तो किसी कोई दिक्कत नहीं। मध्य प्रदेश में भी बहुत अच्छी खासी वैकेंसी रहती है, मध्य प्रदेश भी बहुत, देखिए कंपटीशन के लिए हमारा नॉर्थ इंडिया का ही बेल्ट फ़ेमस है, वो राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, ये एरिया और बंगाल, ये कंपटीशन के लिए थोड़ा सा ज्यादा हब है। अब इसको कंपटीट अभी फ़िलहाल सबसे ज्यादा कहां से मिल रहा है? मध्य महाराष्ट्र से और उड़ीसा से। महाराष्ट्र उड़ीसा भी बहुत जल्दी इस नॉर्थ इंडिया के बेल्ट में शामिल हो जाएगा, मतलब कंपटीशन के मामले में। तो आप सबके जगह पे रहते रहिएगा। वैसे भी तो ऑफलाइन वाले आप लोग बिहारी हैं, लोग नौकरी छोड़ने मंगल ग्रह पे निकलेगा वैकेंसी तो तू लोग पहुंच जाएगा। अगला देखिए, और क्या, कश्मीर समस्या बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा, बस वहां पे वैकेंसी निकाल दीजिएगा रेलवे का जबरदस्त, अब फिर यहाँ बिहार वाला वहां जाके बस जाएगा। और वहां ज्यादातर वैकेंसी महिलाओं का निकलना चाहिए। महिला अगर वहां पहुंच गई समझा, तो जो पीओके पीओके पाकिस्तान चिल्लाता है ना, यहाँ की महिलाएं गोबर का जो छिपरी होता है पात पात तू इस्लामाबाद पहुंच जाएगी। और बिहार की महिला जिस दीवार पे छिपरी पात दी और तू पंचायत करते रह जाओ, दीवार होकर है। <laughs> पीओके पीओके चिल्ला तू तेरा पीओके। अगला क्वेश्चन, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग किसके अंदर में काम करता? संस्कृति मंत्रालय। भारतीय पुरातत्व के जनक, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ है? भोपाल। इसका नया नाम लिख लीजिए, इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय। नया नाम इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय, इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय, इंदिरा गांधी, बस अगवा इंदिरा गांधी जोड़ दीजिएगा, इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय। उनतीस नंबर, इतिहास के जनक किसे कहते हैं? हेरोडोटस। लिखते चलिए, अब इसमें लिखना है, इसमें ऑप्शन नहीं टिक करना है। हेरोडोटस, फटाफट। इतिहास के जनक हेरोडोटस। इतिहास को किसने विज्ञान के बराबर कहा? ब्यूरी। ब्यूरी, मैडम क्यूरी से याद करने के लिए बोले थे, ब्यूरी। किसने बोला? ब्यूरी। किसने बोला? ब्यूरी। मानव द्वारा आग की खोज किस काल में? पूरा पाषाण। किसमें? पूरा पाषाण, पूरा पाषाण। मानव का, मानव ने अपना सर्वाधिक समय किस काल में बिताया? हा? पूरा पाषाण काल, पूरा पाषाण 25 लाख साल से लेकर 12,000 साल, 12,000 ईसा पूर्व, सब में ईसा पूर्व लिखे, 25 लाख से लेकर 12,000 ईसी, ईसा पूर्व, 25 लाख से 12,000 दसों देता है, बारह देगा, बारह लिखिए ना, ईसी।
देखिए, ये जो कालखंड थे ना, ऐसा नहीं है कि एक साथ चल रहे थे। हम आपको समझाए भी थे कि किसी इतिहास के किसी एक जगह पे कोई शहर आगे रहता है, कोई शहर पीछे रह जाता है। इवन आप अपने किसी भी एरिया में, पटना में देखिए, बोरिंग रोड, बेली रोड बहुत आगे है और मुसल्लापुर का ये जो एरिया है, ये बहुत पीछे है। अगला, मानव ने हो गया तैतीस नंबर। मानव जीवन में मानव जीवन पूरा पाषाण काल में कैसा था? खाना बदोश, इसी को क्या कहते हैं? आखेटक। इसी को क्या कहते हैं? आखेटक। खाना बदोश या आखेटक। इसी को एक और नाम है, यायावत। हाँ ये भी सही है, या यावत मतलब इधर उधर। इसी को क्या कहेंगे? खाना बदोश। देखिए ये दोनों में कोई अंतर नहीं है। खाना बदोश हिंदी उर्दू है, यायावत हिंदी है। आखेटक, आखेट, आखेटक शिकार करता था। और क्या हो सकता है? खाद्य संग्राहक, खाद्य संग्राहक, खाद्य संग्राहक। भागलपुर सेंटर अपना आवाज बंद रखिए, यहाँ पटना तक आवाज सुनाई दे रहा है, म्यूट कीजिए उसको। हो गया। यायावत, खाद्य संग, खाना बदोश, आखेटक, खाद्य संग्राहक। आगे बढ़े। किस काल को माइक्रोलिथ कहा गया? हाँ, मध्य पाषाण काल। वहीं लिख देंगे अंत्येष्टि, मध्य पाषाण, और उसी में क्या लिखेंगे? अंत्येष्टि। अंत्येष्टि का मतलब क्या होता है? फ्यूनरल सेरेमनी, अंतिम संस्कार। फ्यूनरल सेरेमनी, अंतिम संस्कार। फ्यूनरल सेरेमनी बोला जाता है, जैसे कोई मर जाता है तो उसको इंग्लिश में क्या बोला जाता है? फ्यूनरल सेरेमनी। तो इंग्लिश वाला कुछ कुछ टर्म याद रखेगा। बियाह के सालगिरह को एनिवर्सरी, और दुका दुका बोलता है, ऐसे हम लोग को पता नहीं रहता है। अगला देखिए, मानव ने कब अंत्येष्टि कार्यक्रम में तो मिलिए गया मध्य पाषाण काल। किसमें? मध्य पाषाण काल में। मानव द्वारा पाला गया पहला जानवर कुत्ता। कुत्ता का अच्छा छूट गया। गेरू वर्णीय मृदभांड शैली का संबंध हस्तिनापुर नौ पाषाण। गेरू वर्णीय मृदभांड हस्तिनापुर। मानव द्वारा पाला गया पहला कुत्ता, पहला जानवर कुत्ता। कुत्ता का नाम लाइका एगो कह रहा है, चांद पे गया था <laughs> रूस वाला स्पुतनिक जरिया भेज का चांद पे गया था। कुत्ता बहुत समझदार जानवर होते हैं। मानव द्वारा खोजी गई पहली धातु, हाँ, तांबा। मानव द्वारा खोजा गया तांबा। भारत में कृषि का सबसे प्राचीनतम साग जो अभी खोजा गया लेवरा देव। किस राज्य में? यूपी। लेवरा देव यूपी। मेहरगढ़ में खेती कितने वर्ष पहले? सेवन थाउजेंड बीसी, सात हजार ईसा पूर्व। सेवन थाउजेंड बीसी, सात हजार ईसा पूर्व। लहुरा देव में खेती आठ हज़ार ईसा पूर्व। लौरादेव में खेती आठ हज़ार ईसा पूर्व। लौरादेव में खेती आठ हज़ार ईसा पूर्व। मेघालिथ का संबंध नौ पाषाण काल, लाशों के टीला से, लाशों के टीला से। गैरिक मृदभांड काल देखा गया। नहीं देखे, नहीं नहीं सुनिए ध्यान। गेरु वर्णीय कहेगा ना, तब आप उसको मारेंगे नौ पाषाण। गैरिक कहेगा ना, गैरिक तो वो तांबा से था। तांबा वाला जो था वो गैरी, गेरुआ कलर का ही भी तांबा होता है। तांबा जो होता है वो लगभग गेरुआ की तरह होता है। तो गेरु वर्णीय कहेगा तब हस्तिनापुर नौ पाषाण वाला मारेंगे। गैरिक कहेगा ना तो नौ पाषाण या चिलकोलिथ, हाँ सॉरी ताम्र पाषाण चिलकोलिथ, गलती से बोलिए नौ पाषाण, ताम्र पाषाण चिलकोलिथ। गैरिक मृदभांड कहेगा ना, सीधा गैरिक क्या हो जाएगा, ताम्र पाषाण या चिलकोलिथ। लेकिन गेरु वर्णीय कहेगा तब नौ पाषाण में आप भेजिएगा हस्तिनापुर। ऑप्शन नंबर कौन चौवालीस, इतिहास का वह काल जिसमें लिखित स्रोत है किंतु पढ़ा नहीं जा सका। हाँ, आद्य ऐतिहासिक प्रोटो हिस्ट्री सिंधु सभ्यता आएगा। लौह युग किसे कहा जाता है? हाँ, नौ पाषाण ऐतिहासिक काल को, किसे? ऐतिहासिक काल को, हिस्टोरिक पीरियड, ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल। कांस्य युग की सभ्यता आद्य ऐतिहासिक वाली सिंधु सभ्यता, आद्य ऐतिहासिक वाली सिंधु सभ्यता, आद्य ऐतिहासिक भी हो सकता है, सिंधु सभ्यता भी हो सकता है, आद्य ऐतिहासिक की सिंधु सभ्यता। अगला नंबर भैया सैतालीस, मानव द्वारा प्रथम धातु का प्रयोग तांबा, प्रथम धातु तांबा, तांबा। लेकिन मानव का विकास किस धातु के खोज के बाद तेजी से हो गया? लोहा का। लोहा का विकास इतना खतरनाक हुआ और आज हर जगह देखिएगा लोहा। लेकिन क्वेश्चन कहेगा आधुनिक भारत, देखिए मानव ने तो सबसे पहले क्या खोज दिया? तांबा। लेकिन मानव के जीवन में परिवर्तन कौन लाया? लोहा। आज के समय में ज्यादा प्रयोग लोहा होता है या स्टील? हाँ, अच्छा ट्रेन की जो पटरियां होती है ट्रेन, हाँ वो कौन सी की होती है, लोहा या स्टील? स्टील की होती है भाई, स्टील, स्टील उसको कहा जाता है हाई कार्बन स्टील, सबसे मजबूत होता है। लोहा पे कभी संभाल, ट्रेन की जो डिबोआ होता है वो किसका होता है? पहला जो नीला रंग का डिबोआ होता था, भड़बड़ भड़बड़ बड़ी भारी होता था, माइल्ड स्टील का होता था, माइल्ड स्टील। और अभी जो लाल रंग का आ गया है राजधानी वगैरह देखते हैं ना, धड़धड़ा के भागता है, स्टेनलेस स्टील का हो गया। जेसीबी का वो दतवा होता है, बकोट लेता है कोनो चीज को, देखते हैं छत उत कोनो का छज्जा रहेगा तो आदमी सही तो बकोट लेगा इधर। तो जो दतवा होता है बकोटने वाला, हाई स्पीड स्टील होता है, एच एस एस। तो आज के वक्त में हर जगह स्टील। और जो आप ये छड़ खरीद के लाते हैं ना घर में, जिसको छड़ लगाते हैं, भले आप लोहा कह रहे हैं भैया वो है स्टील, हर स्टील की कैटेगरी होते हैं। थरिया जो में खाना खाते हैं लोग, प्लेट स्टेनलेस स्टील, चाकू स्टेनलेस स्टील। आज लोहा का यूज़ भले सामान्य लोग के लिए हो गया है, लेकिन लोहा में मजबूती आती है जब उसमें कार्बन मिला देते हैं ना, स्टील का रूप ले लेता है। तो अलग अलग कैटेगरी की स्टील होते हैं। एलवाई स्टील सचुरा बहुत बड़ा खासियत, गर्म भी हो जाता है, घिसता भी नहीं है और बहुत मज़बूत रहता है, हल्का भी रहता है। इसलिए जितने गाड़ी के इंजन होते हैं, लाइनर, पिस्टन, जब तक गाड़ी चलती है ना, आपके सिलेंडर के अंदर का जो पिस्टन रहता है हमेशा ऊपर नीचे करते रहता है। लोहा तो सचुरा दो किलोमीटर में गल के पानी हो जाएगा इंजन में। तो आज के वक्त में आधुनिक मानव के जीवन को बदल के रख दिया किसने? स्टील ने। लोहा पे बुर्ज खलीफा जैसे बिल्डिंग को लोहा पे रखेंगे ना तो गर्मी के दिन में उसे चू जाएगा, ये बुर्ज खलीफा। तब गाना गाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दिला दू तुझे बुर्ज खलीफा, अब पे आ जाएगा, ले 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 तू बुर्ज खलीफा ले जो अपने घर। उसमें क्या लगा हुआ है? स्टील लगा हुआ है। तो आधुनिक मानव में क्या स्टील। इसीलिए किसी भी आप आयरन स्टील कंपनी में पढ़िएगा तो दोनों नाम साथ लिखता है, लौह एवं इस्पात उद्योग, iron and steel company. Tata का भी देख लीजिए ना, Tata iron and steel company, इसको क्या नहीं बोलता है टाटा आयरन कंपनी। तो लोहा लेके क्या करे, जितनी गाड़ियाँ होती हैं सब किसकी बनी होती है? स्टील। आजकल स्टील बहुत ज्यादा है। तो उर्दू में स्टील को क्या कहते हैं? फौलाद बोलते हैं, फौलाद, औलाद, औलाद नहीं रहे, औलाद, औलाद तो दूसरा चीज हो जाता है। जनसंख्या बढ़ने में काम है भैया औलाद, जितना ना जनसंख्या बढ़ गया जिसका कोई हद नहीं यहाँ पे। अब बंदूक की गोली वगैरह भी सब किसकी बनी होती है? फौलाद की होती है, हर चीज की फौलाद कहते हैं लेकिन बंदूक से निकली फौलाद और पेट से निकली औलाद वापस नहीं जाती। <laughs> और यही वजह है कि जनसंख्या और क्राइम दोनों बढ़ गया है। <laughs> फौलाद निकल गया वो भी नहीं जा सकता। भारत में दो प्रमुख समस्या, एक हत्या मर्डर, दूसरा यहां से जनसंख्या। अगला क्वेश्चन हो गया। इतिहास का वह कालखंड जिसके बारे में लिखित स्रोत है ही नहीं, प्राग इतिहास। कौन सा? प्राग इतिहास। इतिहास का वह कालखंड जिसमें मानव द्वारा लिखित स्रोत उपलब्ध है तथा सरलता से पढ़ा जाए, कौन सा काल? ऐतिहासिक। कौन सा? ऐतिहासिक काल हो गया, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब आगे बढ़ते हैं लोग, कल जहां तक बढ़ाए थे। अब एप्लीकेशन के जितने लड़के हैं वो अपने एप्लीकेशन के प्रीवियस वीडियोज के सेक्शन में जाएंगे, ऊपर लिखा होगा नोट्स, वहां आपके टेस्ट और पीडीएफ दोनों मिल चुका है, एप्लीकेशन वाले दोनों मिल चुका है। लाइव क्लास वाले जो आप लोग यहाँ ऑफलाइन में पढ़ रहे हैं, आप लोग को मंडे को मिलेगा, आप लोग को लेट से मिलेगा लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। उन लोग को पहले मिलेगा तो अपने से छपवाना <laughs> पड़ेगा, बात बराबर ही है। मंडे को आपको मिलेगा। तो हम आगे अब पढ़ाते हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं। सिंधु सभ्यता में आगे बढ़े जहां तक पढ़ाए थे, आप लोग को मंडे को मिल जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअली नीचे भीड़ भाड़ ज्यादा है इसलिए अभी टाइम।
सिंधु सभ्यता के बारे में समझा दिए थे कुछ हद तक। कौन सी सभ्यता? सिंधु सभ्यता। इसका दूसरा नाम क्या है? हड़प्पा सभ्यता। कौन सा सभ्यता? हड़प्पा सभ्यता। सिंधु सभ्यता की पहली जानकारी चार्ल्स मेसन, सर्वेक्षण कनिंघम, नामकरण मार्शल मार्शल, खुदाई हाँ दयाराम साहनी, एरिया तेरह लाख किलोमीटर स्क्वायर, आकार त्रिभुजाकार, आकार त्रिभुजाकार, आकार कैसा था भैया? त्रिभुजाकार। अब इसमें जो सबसे पश्चिमी छोर था वो पाकिस्तान में था। हाँ क्या गेंडो, बोलिए बोलिए बोलिए। हाँ हाँ देखिए, कबूतर कहाँ से क्लास में घुस गया रे? क्लास चालू हो गया है, लॉकडाउन में तू इधर है कुछ फैमिली बढ़ा के गई है क्या रे? देखो ये कबूतर को पते ना है। जाओ, हाँ जाओ, चल जाओ। देखिए इनका कहना है कि सर आप जो क्वेश्चन बताए हैं वो थोड़ा सा अधूरा है। गेरू वर्णीय मृदभांड शैली का संबंध किससे है? तो हम लगाना चाहते हैं मिट्टी के बर्तन से। हाँ वो भी सही है, समझ में आ गया कि नहीं? और आप ये भी कह सकते हैं कि किस काल से है, तो नौपाषाण भी मार सकते हैं, आपका मन तो आप हस्तिनापुर मार सकते हैं। तो एक ही चीज को डिपेंड करता है कि आप किस एंगल से उसे देख रहे हैं। समझ में आ गया कि नहीं? आपका भी सही है, हम जो बताए थे वो सही है, ठीक है। हाँ किस स्थान से तो हस्तिनापुर होगा, किस चीज से है तो बर्तन से। हाँ हाँ मिट्टी के बर्तन से, सही है, आप ज्यादा सही है, हम जल्दबाजी में पढ़ दिए थे। लेकिन हाँ आप लोग को इतना तो है नहीं कि मतलब मान के चलिए एग्जाम में आएगा तो कंफ्यूज तो नहीं ना होंगे। कोई भी चीज होती है उसको आप किस एंगल से देखते हैं। जैसे हम आपके लिए क्या है, टीचर है, लेकिन अगर वही हमारी मम्मी हमको देखेंगे तो उनके लिए बेटा है, दोस्त वगैरह देखेंगे तो दोस्त है, हमारा बाल बच्चा देखेगा तो पापा है, पत्नी देखेगी तो बुढ़ऊ। <laughs> पत्नी बुढ़ऊ कहती है, ओके कहते बुढ़िया तो घुसिया जाएगी। चलिए आगे देखिए, इसमें उत्तर दक्षिणी दिशाओं के बारे में हम आपको समझाए थे, समझाए थे कि नहीं समझाए थे? इसका आकार कैसा था? हाँ त्रिभुजाकार। एक यहां पे जगह था, ये लगभग कैसा था? त्रिभुजाकार। हल्का सा ये साइड में आ गया था, इसलिए इसको भी लेंगे तो हल्का त्रिभुजाकार ही रहेगा। याद रहेगा ना आप लोग को? ये जगह कौन सा था? मांडा। ये आलमगीरपुर, ये दैमाबाद, ये सुतका गेंडोर। हम लोग कौन सी लिपि का प्रयोग करते हैं? देवनागरी। देवनागरी बाएँ दाहिने से नहीं लिखा जाता है। कहाँ से लिखा? इधर से लिखा जाता है। मतलब हम लोग इस साइड से लिखते हैं। तो हम लोग को शुरुआत कहाँ से करना चाहिए? सुतका गेंडोर से? क्योंकि हमारी लिपि के हिसाब से तो यही है ना। सुतका गेंडोर से तो याद रखने का तरीका देखिए, सम मतलब जोड़। सम लिखिए या ऐड लिखिए। ऐड करने का को, ऐड, एडिशन को हिंदी मीडियम वाले क्या कहते हैं? सम। अरे ये क्या लिखा है? दो सम तीन, मतलब दो में सम कर दीजिए या दो ऐड या टू सम। क्या याद रखें? सम बराबर ऐड। स्टार्टिंग कहाँ से करना है हम लोग को? यहाँ से। देखिए सौ से क्या होगा? सुतका गेंडोर। सौ से सुतका गेंडोर। दूसरे नंबर पे म से मांडा। तीसरा नंबर आलमगीरपुर। चौथा नंबर दैमाबाद। चौथा नंबर दैमाबाद। याद रखने का तरीका समझ में आ गया? हमको पूरा एरिया सजा देना है। और हमारी अपनी नागरी कौन, कौन सी है? देवनागरी। हमारी अपनी लिपि कौन सी है? देवनागरी। तो देवनागरी से चालू करेंगे। सुतका गेंडोर, मांडा, आलमगीरपुर, दैमाबाद। याद रहेगा आप लोग को? पश्चिम, पूरब, उत्तर, दक्षिण याद है। सम बराबर ऐड, सम बराबर ऐड। जगह क्या याद हो गया? आप घोंचू ही से स्टार्ट कर देगा। सम बराबर ऐड, क्या गेंडोर अब चौपट कर दिया। स्टार्ट कहां से करना है? जो आपकी लिपि है। हमारी लिपि कौन है? इसमें कोई दिक्कत? चलिए ध्यान से देखते हैं। हम बराबर है। भारत में पहले डच का शासन था कि नहीं? डच कहाँ के लोगों को कहा जाता है? ईरान के? हाँ, हॉलैंड के रहने वालों को क्या कहा जाता है? डच। हॉलैंड का नाम नीदरलैंड, पहले उसका नाम क्या था? हॉलैंड। क्या हो गया? हाँ हाँ हाँ। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। एप्लीकेशन के लड़के देखिए ध्यान से, आप लोग का जो एक, कितने नंबर पेज तक है? 21 नंबर पेज तक आपका पीडीएफ है, उसके बाद का पीडीएफ है ही नहीं है। आप करेंगे सर ब्लैक कैसे? अरे है ये नहीं है यार, वो ब्लैक होल है। आपको अभी कितने पेज तक पीडीएफ दिया गया? गुप्त वंश तक पीडीएफ दे दिया गया है। एप्लीकेशन के या लाइफ सेंटर के या जहां के भी लड़के, आप लोग को केवल गुप्त वंश तक दिया गया। गुप्त वंश तक पढ़ने में एक महीना लगता है, उसके आगे का पीडीएफ नहीं है, तो आपको ब्लैक दिख रहा है, है ही नहीं इसलिए ब्लैक दिख रहा है, इसलिए घबराए नहीं, जहां तक है वहां तक देखिए। तो ये सुतका गेंडोर, अब देखिए डच, डच है कि नहीं है ये बताइए? डच है पर भारत में नहीं है।
डच है कि नहीं है? है? भारत में नहीं है। अरे डच है ससुर, अपने हॉलैंड में है सब। वहाँ पे तो डच है ही है सब, डच हॉलैंड में है सब, लेकिन भारत में नहीं है। देखिए ध्यान से, स से सुतका गेंडोर किस नदी के किनारे? दास्क नदी। डच नहीं, कौन सी नदी? दास्क नदी। द से दास्क नदी, कौन सी नदी? दास्क नदी। म से मांडा, म से मांडा, कौन सी नदी? चिनाब नदी। मांडा किस नदी किनारे है? चिनाब। मांडा चिनाब, मांडा चिनाब, याद रखने का तरीका था। इसके बाद ए से आलमगीरपुर, ह से हिंडन नदी। कौन सी नदी? हिंडन नदी। आलमगीरपुर हिंडन नदी, आलमगीरपुर हिंडन नदी। उसके बाद द से दैमाबाद, ये महाराष्ट्र का दैमाबाद। कौन सी नदी? प से प्रवरा नदी। कौन सा? प्रवरा नदी। कौन सी नदी हो जाएगी? प्रवरा नदी। ट्रिक याद रहेगा, किसी कोई दिक्कत नहीं। ये आपके उसमें पीडीएफ में लिखा हुआ है, तो इसमें आप टेंशन नहीं लेंगे। आकार कैसा था? सबसे पश्चिमी छोर सुतकागेंडोर। ट्रिक बोलिए तो सम एड, सम एड, ये जगह का हो गया सम मतलब एड, ये जगह का हो गया सम एड। नदी का डच है पर भारत में नहीं, तो सब अक्षर के नीचे स्टार्ट कीजिएगा, यही ना कि एक के मिले डच है पर भारत में नहीं, भारत में नहीं तो भागो यहाँ से तुम लोग। सब मतलब सुतका गेंडोर दास्क नदी, सुतका गेंडोर दास्क, सुतका गेंडोर मांडा, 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 आलमगीरपुर हिंडन, आलमगीरपुर हिंडन। कितने लोग बता सकते हैं हिंडन एयरपोर्ट कहाँ है? हाँ? दिल्ली में ही होगा। हाँ, यूपी यूपी छोटा थोड़ी है, ट्रेन से एक, एक दिन लग जाता है पार करने। यूपी में कहाँ पर? नोएडा में जेवर एयरपोर्ट, जिसका नाम अभी बदल के ग्रेटर नोएडा एयरपोर्ट हो गया, पूरे भारत का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बना जेवर एयरपोर्ट। गाजियाबाद, नोएडा के पास पहुंच के छूट गया पीछे, एक स्टेशन पहले उतर जाता। <laughs> गाजियाबाद में हिंडन एयरपोर्ट, गाजियाबाद में हिंडन एयरपोर्ट, गाजियाबाद में। ये सब जीके में पूछता है भैया। ये हिंडन हो गया, ये प्रवरा नदी। महाराष्ट्र में ना एक बार एग्जाम में पूछा था कि सिंधु सभ्यता का सबसे दक्षिणतम जगह यानी दैमाबाद किस नदी के किनारे है? प्रवरा था ही नहीं। तो प्रवरा की सबसे मेन नदी कौन सी है भैया? गोदावरी। क्योंकि प्रवरा किसकी सहायक है? गोदावरी। महाराष्ट्र में दूसरी कौन सी बड़ी नदी है? गोदावरी सबसे प्रमुख है, दक्षिणी गंगा कहते हैं। तो जब प्रवरा नहीं रहेगा तब क्या मारेंगे? गोदावरी। प्रवरा नहीं रहेगा तो गोदावरी। मार सकते हैं कि नहीं आंसर? किसी को कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन पूछे, बताइए तो आलमगीरपुर किस दिशा का शहर था? पूर्वी। सिंधु सभ्यता का विकास सबसे कम किस दिशा में हुआ था? ये किस नदी के किनारे है? हिंडन नदी के किनारे है आलमगीरपुर हिंडन। दास्क, जो दास्क नदी के किनारे सिंधु सभ्यता का कौन सा शहर था? सुतका गेंडोर। दास्क नहर के किनारे सुतका गेंडोर किस देश में? दैमाबाद किस राज्य में?
यह दैमाबाद शहर गोदावरी की किस सहायक नदी के किनारे? कौन सी नदी? प्रवरा नदी। कौन सी नदी? प्रवरा नदी। किसी को कोई दिक्कत नहीं। मांडा शहर किस नदी किनारे? हाँ चिनाब। किस नदी किनारे? चिनाब। आगे बढ़ जाए। चलिए अब स्टार्ट करते हैं इसकी खुदाई। तो किसने किया था भैया? दयाराम साहनी। अपने कहने पे या फिर अपने कौन था इसका हेड? हाँ? John Marshall. ये यह कौन सी नदी है भैया? मेन नदी? सिंधु नदी। सिंधु की सहायक बहुत सारे, चिनाब है, रावी है, सतलज है, ब्यास है, ये सब सहायक नदियाँ हैं। तो जो ये शहर था हड़प्पा, कौन सा शहर था? हड़प्पा। तो यहीं पे खुदाई हुई थी किसकी? हड़प्पा की। तो इसकी जो फ़र्स्ट खुदाई हुई वो कौन सा था? हड़प्पा। कौन सा जगह? हड़प्पा। हड़प्पा जो था वो फ़र्स्ट खुदाई थी। सिंधु सभ्यता की पहली खुदाई कहाँ हुई थी? हड़प्पा। तो सिंधु सभ्यता की जानकारी का पहला साक्ष्य कहाँ से मिला? हड़प्पा। इसलिए आप ये कह सकते हैं कि हमें सिंधु के लोगों के बारे में पता ही नहीं चलता अगर हड़प्पा से शुरुआत की खुदाई नहीं होती। तो इसीलिए सिंधु सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं, क्योंकि उसकी पहली खुदाई वहाँ हुई थी। इसी कारण उसे क्या कहा जाता है? हड़प्पा सभ्यता। समझा गया? जिस तरह से शंकर जी को हम गणेश के पापा कह सकते हैं। गलत क्या है जी? नहीं कह सकते हैं। गाना भी था बहुत पहले एक ठो हमसे धनिया पिसाई है गणेश के पापा। नहीं सुने थे? अरे दस पंद्रह साल पहले थे। तो वो तो गणेश जी के, उन्हें गणेश कार्तिकी, दो उनके बेटे थे लोग, गणेश जी बहुत होशियार थे, चतुर। तो ध्यान से समझिए। तो जिस तरह से हम गणेश के पापा कह सकते हैं, उसी तरह सिंधु सभ्यता की पहली खुदाई कहाँ से थी? हड़प्पा से। इसलिए यहाँ पर जितने टोटल कितने स्थल मिले हैं? साढ़े तीन सौ। दो सौ कहाँ मिल गए? हाँ गुजरात। तो हड़प्पा की खुदाई सबसे पहले कब हुई? 1921 1921 बस इसी का डेट पूछेगा। बाकी किसी स्थलों की डेट याद रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लोग आपको पता है कि भैया जो मेन स्टार्टिंग होती है उसी की डेट पूछेगा, उसके बाद डेट से नहीं मतलब है। अब यहाँ दूसरा चीज़ पूछेगा, किसने किया था भैया? साहनी जी ने। दयाराम साहनी। किसने किया? दयाराम साहनी। आगे बढ़े। और क्या पूछ सकता है आपसे? आप खुद सोचिए। ससुरा किस देश में है? तो पाकिस्तान में। कहाँ पे है? पाकिस्तान। पाकिस्तान में किस नदी के किनारे? रावी नदी के किनारे। कौन सी नदी? रावी नदी। तो यह है कहाँ पर? पाकिस्तान का माउंट गोमरी जिला है और रावी नदी के किनारे है। कौन सी नदी किनारे? रावी नदी। इसको याद रखने का तरीका समझिएगा। या या बेसिकली जो जगह था ना, ये श्रमिकों के लिए था। किसके लिए था? श्रमिकों के लिए। तो इसके लिए यहाँ पर श्रमिक थे। क्या थे? श्रमिक। तो याद रखने का तरीका देखिए। कुम्हार समझते हैं जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं। कुम्हार का चाक मिला है यहाँ पे। कुम्हार का चाक जिसपे वो मिट्टी के बर्तन बनाता है। तो कुम्हार का चाक। तो जब यहाँ कुम्हार का चाक मिला है तो वहीं के कहीं ना कहीं श्रमिकों के रहने के लिए श्रमिक आवास भी होगा।
क्या होगा? श्रमिक आवास। और श्रमिक लोग को भूख बहुत ज़्यादा लगती है, जो मेहनत करते हैं ना फ़िज़िकल काम, आपके यहाँ भी देखेंगे मजदूर हो गए या फिर फौज के लोग हो गए, इनको शारीरिक मेहनत है तो इनको खाना ज़बरदस्त देना पड़ेगा। इसलिए एक तो अन्न भंडार होना चाहिए, अन्नागार। क्या है भैया? अन्नागार। क्या मिल गया? अन्नागार। तो कुम्हार का चाक, श्रमिक आवास, अन्नागार। कुम्हार का चाक, श्रमिक आवास, अन्नागार। किसी को कोई दिक्कत नहीं। क्या पाठ ज्यादातर लोग कौन करते हैं? आप ही देखिए देखिए, ये हम बस आपको याद कराने के लिए कर रहे हैं, ऐसा नहीं कर रहे हैं कि हम आपको ये कोई वास्तविकता है। याद करने के लिए एक तरीका, जितने लोगों के पास ज्यादा टाइम है ना वही पूजा पाठ करते हैं। आपको लगता है बिल गेट्स हो गया या मुकेश अंबानी हो गए, ये लोग ज्यादा पूजा पाठ करते होंगे, तो ऑफ़िस का काम में छूटल है भैया, ये लोग बहुत ज्यादा पूजा पाठ करेंगे। तो यहाँ एक मूर्ति मिली है जिसका नाम मातृ देवी की मूर्ति, मूर्ति मातृ देवी, मातृ देवी की मूर्ति, मातृ देवी की मूर्ति, मूर्ति। इस मूर्ति को क्या करना है भैया? मातृ देवी की मूर्ति, इसको लकड़ी के ओखली में रख के क्या कर देना है? ताब, लकड़ी के ओखली में रख देना है। भैया यहाँ पे क्या मिला है? ओखली। कौन सा? ओखली। याद रखने का ट्रिक, थोड़ा सा कहानी बना के याद रखें तो याद हो जाए। जो हड़प्पा जगह था बेसिकली किसके लिए था? श्रमिकों के लिए। तो यहाँ किस चीज का चाक मिला है? हाँ, कुम्हार का चाक। यहाँ कुम्हार का चाक मिला है। कुम्हार का चाक कौन चलाएगा? श्रमिक। तो कुम्हार का चाक, श्रमिक आवास, अन्नागार। कौन सा? अन्नागार। उसके बाद मातृदेवी की मूर्ति। कौन सा? मातृदेवी की मूर्ति। अब मूर्ति को किसमें डाल देना है? ओखली में। ओखली में डाल दिए। अब उसको ताबूत में रख के क्या करिए? कब्रिस्तान में दफना दीजिए। ताबूत, ताबूत समझते हैं? जो क्रिश्चियन लोग को दफनाए, मुस्लिम में क्रिश्चियन में दफनाने का अंतर यह है कि मुस्लिम लोग कफन पहना के जो कब्रिस्त कबर होता है उसको खोद के खूब अच्छा साइड से बराबर कर देते हैं, फिर कफन पहना के उसको रख देते हैं, फिर ऊपर से पटरा बिछा के फिर बबूल उबूल के कांटा लगा दिए जाते हैं ऊपर, ताकि अंदर कोई जानवर ना घुसे, उसके मिट्टी से ढक दिया जाता है। अंदर वो खोखला रहता है आराम से, ताकि उठ उठ के देख सके भैया हमको दफना के चल गया कि नहीं। समझिए आप, यहाँ पे जगह रहता है, ऐसा नहीं कि बकरी उकरी की तरह जैसे बकरी मर जाती है तो आदमी उसको खोद के जैसे दफना देता है, लेकिन मुस्लिम में क्या किया जाता है, गड्ढा खोद के फिर पटरा रखा जाता है वहां पे, उसके बाद मिट्टी ऊपर रख दिया जाता है। वरना ऐसा ही सोचिए ना कि सोचो जब मिट्टी जितना खोदे उतना भर दिया तो ही उठा कैसे, समझे? जबकि ईसाई लोग में क्या होता है, खूब बढ़िया से उसे ताबूत में रख दिया जाता है, बढ़िया से ताबूत का ढक्कन रख के उसको सील कर दिया जाता है कि अब निकल ना सके, उसके बंद उन करके दफना दिया जाता है। तो इसको किसमें रखना है? ताबूत में। ठीक लिखा है ना, ताबूत, ताबूत में। उसके बाद क्या रखना है? आर एस थर्टी, ठीक हो गया। आर एस थर्टी सेवन नाम का क्या मिला है? कब्रिस्तान। कब्रिस्तान खूब ज्यादा मिला है, मतलब जहां कब्र दफनाया गया है लोगों को। ऐसा ही कब्रिस्तान आपको हम पूछते हैं कि पाषाण काल में कहाँ था? नहीं नहीं, नौ पाषाण काल में ठीक था, हम वो नहीं पूछ रहे हैं नौ का की मध्य पाषाण कहाँ पे, जगह का नाम बताइए जहां पे बहुत ज्यादा दमदमा। कौन सा जगह? दमदमा। कौन सा जगह? दमदमा। तो दमदमा की तुलना आप प्राग ऐतिहासिक में किससे कर सकते हैं? हड़प्पा से। कौन सा कब्रिस्तान मिला है? आर एस थर्टी सेवन कौन सा कब्रिस्तान? आर एस थर्टी सेवन कौन सा कब्रिस्तान? आर एस यहाँ याद रहेगा, हड़प्पा से क्या क्या मिला है? बताइए तो हड़प्पा से पहला क्या मिला है? सबसे पहले कुम्हार का चाक, श्रमिक आवास, अन्नागार, मातृदेवी की मूर्ति, ओखली, ताबूत, आर एस थर्टी सेवन कब्रिस्तान। आर एस थर्टी सेवन कब्रिस्तान। यहाँ से आर एस थर्टी सेवन नाम का क्या मिला? कब्रिस्तान मिला। और एक चीज़, दो ठो जानवर मिले। हाथी की खोपड़ी। हाथी तो मिलेगी नहीं भैया, उसका कंकाले मिलेगा। तो हाथी की क्या मिली है? खोपड़ी। हाथी की खोपड़ी। मानव की पहली खोपड़ी पाषाण काल में कहाँ मिली थी? पल्लवरन। मानव की खोपड़ी पाषाण काल में पल्लवरन। याद है तमिलनाडु में पल्लवरन, चेन्नई के पास। हाथी की खोपड़ी हड़प्पा। हाथी की खोपड़ी हड़प्पा। हाथी की खोपड़ी हड़प्पा। और एक जानवर मिला है जिसका एक सींग था। एक एक श्रृंगीय जानवर मिला है, गेंडा टाइप का। बट उसे सुरा गेंडा है नहीं। गेंडा का एक सींग होता है तो गेंडा का शरीर भी बड़ा होता है। वो है गाय बराबर, लेकिन है उसमें एगो सींग। इसलिए इस जानवर का नामकरण नहीं किया गया, बल्कि कहा गया एक श्रृंगीय जानवर। और ये जानवर कोई मामूली जानवर नहीं था, सिंधु सभ्यता का मोहर था। मतलब सिंधु सभ्यता का मोहर। तो क्वेश्चन आएगा, सिंधु सभ्यता के मोहरों पर सर्वाधिक किस जानवर के चिन्ह थे? एक श्रृंगीय जानवर का। वो बैल की तरह था, लेकिन सोचा बैल में तो दो सींग होता है, तो कंफ्यूजन है, शरीर बैल की तरह है, सींग गेंडा की तरह, इसलिए उसे क्या कहेंगे? एक सींग वाला जानवर। जबकि सिंधु सभ्यता के मोहरों पर हाथी के भी थे, हर जानवर के थे, गाय का नहीं था, गाय के चिन्ह नहीं था। तो दो तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन यही बन गया। सिंधु सभ्यता के अधिकांश मोहर पर कौन से जानवर के चित्र हैं? एक श्रृंगी वाले जानवर। अब वो बैल की तरह भी दिखता है, गेंडा की तरह। कौन से जानवर के चिन्ह नहीं थे? किसके? गाय के। इसका मतलब ये होता है कि वो लोग गाय को ज़्यादा वैल्यू नहीं देते थे, अर्थात वो उतने भली भांति उससे परिचित नहीं थे। हालाँकि अगर परिचित रहते तो गाय से तो बहुत लाभ है। गोबर से आप गोईठा बना के खाना बना लीजिए, या फिर घर लीप लीजिए, दूध पी लीजिए गाय का, बहुत ज़्यादा यूज़ है। जो आगे जाके इसका यूज़ बढ़ गया था। एक श्रृंगीय जानवर, किसी को कोई दिक्कत नहीं। हड़प्पा से जो जो चीज़ मिले याद रहेंगे आप लोग को? हाँ बताइए लाइन से। सबसे पहले क्या मिलेगा? कुम्हार का चाक, श्रमिक आवास, अन्नागार, मातृदेवी की मूर्ति, ओखली, ताबूत, आर एस थर्टी सेवन कब्रिस्तान, हाथी की खोपड़ी, एक सींग वाला जानवर। सिंधु सभ्यता के मोहरों पर किस चीज़ का साइन नहीं था? अरे भैया साइन नहीं था।
पूरा सुनिए तो क्वेश्चन। सिंधु सभ्यता के मोहरों पे किसका साइन नहीं था? गाय। सर्वाधिक साइन। एक से क्या हाथी के साइन थे? जी, अरे हाथी का भी था, बत्तख का भी था, हम सब चीज़ का था, गाय का नहीं था, गाय का नहीं था। किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ जाए। शेर हो शेर का भी नहीं है। हाँ सही, देखिए बहुत सारे जानवर हैं, शेर का भी नहीं है, लेकिन क्वेश्चन जो पूछेगा बेसिकली किससे पूछता है? गाय से। गाय से। रीजन समझिए गाय से क्योंकि प्राचीन काल में सिंधु सभ्यता के बाद जस्ट जो काल आया था उसे कहा गया वैदिक काल, और वैदिक काल में गाय का महत्व इतना बढ़ गया लोग अपने राजा का चुनाव अपने समाज के विकास या सुरक्षा के लिए नहीं करते थे, बल्कि खोए हुए गाय की खोज के लिए करते थे। हमारा गाय खोज भुला जाएगी तो राजा खोज के देगा, नहीं तो ये डांड भरेगा। डांड मतलब समझ पेनाल्टी नहीं समझता। तो राजा को उसका पेनाल्टी भरना होता था। इसीलिए ये दोनों सभ्यताएँ पैरेलल थी, जस्ट एक के खत्म होने के बाद। जहाँ एक जगह लोग गाय को पहचानते नहीं है, जहाँ गाय का इतना बड़ा महत्व, इसलिए यही पूछ देता है कि गाय का महत्व था या नहीं। और अश्वमेघ यज्ञ वगैरह भी बहुत हुआ करते थे उस समय, बड़े बड़े चीज। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को कोई दिक्कत नहीं है। घोड़ा का साक्षी यहाँ एक जगह से मिला है, सूत का गेंडोर सुरकोटदा से, वो आगे समझाएँगे। आज समझ में आ गया इसमें? किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब आज फ्राइडे है जी, अब अगला मंडे को, मंडे के क्लास में जितने ऑफलाइन वाले हैं लोग, आप लोग को आपका पीडीएफ मिलेगा। बाकी ऑनलाइन और एप्लीकेशन वाले लोग को पीडीएफ मिल चुका है, तो कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग अब अपने अपने स्पीड से चलेंगे, अभी तो थोड़ा सा धीमा चल रहा था, किसी को कोई दिक्कत नहीं। एप्लीकेशन वाले लड़के अपने प्रीवियस क्लास में जाएँगे, ऊपर नोट्स लिखा होगा, वहाँ पर आप लोग का मिल जाएगा। गर्ल्स लोग निकलेगी लोग।